जय हिंद मेरे दोस्तों, आज की वीडियो से बात करने जा रहे हैं दिल्ली में पक्की सरकारी नौकरी का अवसर आउट हुआ है, बारहवीं पास ग्रेजुएट लेवल सबके लिए। अगर आप freshers हैं, दिल्ली में नौकरी लेना चाहते हैं, पक्की सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं, आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, कोई भी टेक्निकल फील्ड नहीं है, तो ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो आज की वीडियो से बात करेंगे आपको apply कैसे करना, सैलरी पैकेज, एज क्राइटेरिया, जितनी बातें डाउन बनेंगे सारे अपनी वीडियो में करो करेंगे। अपने चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर कर देना। सबसे पहले मैं आपको बताया तो दोस्तों कौन कौन सी पोस्ट आउट हुई है। ऑफिसर रैंक की भी है दोस्तों, ध्यान से समझना। सेक्शन ऑफिसर की पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, असिस्टेंट की पोस्ट है, स्टेनोग्राफर की पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है और ड्राइवर की पोस्ट है। ये सारी पोस्ट आउट हुई हैं। इसके अलावा भी कुछ पोस्ट हैं वो टेक्निकल हैं। अगर आपने कोई टेक्निकल कोर्स किया हुआ है तो आप एक बार एडवर्टाइजमेंट रीड आउट कर लेना। ये जितनी भी पोस्ट मैं बताऊंगा ये नॉन टेक्निकल पोस्ट है, इसमें कोई भी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन नहीं मांगी गई। जो जो मैं बताऊंगा वो आप ध्यान से सुनना। अगर आप एलिजिबल कैंडिडेट हैं तो इसको apply कर देना। पक्की सरकारी नौकरी है, कॉन्ट्रैक्चुअल पंगा बिल्कुल भी नहीं है। पहली पोस्ट ले लेते हैं दोस्तों अपनी जूनियर असिस्टेंट पोस्ट। इसमें बारहवीं पास मांगा गया है, सिंपल बारहवीं pass, art side, commerce side, science side, सभी साइड के कैंडिडेट इसको apply कर सकते हैं। उसी के साथ पैंतीस वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए अगर आप इंग्लिश में करते हैं, और अगर आप हिंदी में करते हैं तो तीस वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए। अठारह साल से सत्ताईस साल के बीच आपकी एज होनी चाहिए, यानी कि अठारह से सत्ताईस साल के सभी कैंडिडेट इसको apply कर सकते हैं। सेवंथ पे कमीशन को अकॉर्डिंग लेवल टू की सैलरी मिलेगी, लगते ही तीस से पैंतीस हजार आपकी सैलरी बनेगी और हर साल इंक्रीमेंट के तौर पर वो बढ़ती ही चली जाएगी। अगली पोस्ट ले लेते हैं दोस्तों अपनी स्टेनोग्राफर पोस्ट है। जो स्टेनोग्राफर पोस्ट है इसमें लेवल फोर के सैलरी मिलेगी, जो लगते ही चालीस से पैंतालीस हजार आपकी सैलरी बनेगी। अठारह से सत्ताईस साल एज होनी चाहिए, बारहवीं पास मांग गया है। बारहवीं पास के साथ साथ इसमें आपकी शॉर्ट हैंड की स्पीड होनी चाहिए पिचासी वर्ड पर मिनट की दोस्तों। अगली पोस्ट है दोस्तों सेक्शन ऑफिसर की। सेक्शन ऑफिसर काफी जबरदस्त ऑफिसर रैंक की पोस्ट है, इसको ध्यान से समझना। लेवल सेवन के सैलरी मिलेगी इसमें लगते ही, और यानी कि आपकी अप्रोक्स बता दूं दोस्तों तो पैंसठ हजार अप्रोक्स आपकी सैलरी रहेगी। अठारह से पैंतीस साल एज होनी चाहिए, ग्रेजुएशन मांग गया है। इससे अगली पोस्ट की बात करते हैं, सीनियर असिस्टेंट पोस्ट का नाम है। Six pay commission, seventh pay commission को अकॉर्डिंग लेवल इसमें सिक्स की सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज होनी चाहिए, ग्रेजुएशन मांगा गया है। अगली पोस्ट असिस्टेंट की, इसमें भी लेवल फोर के सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल आपकी एज होनी चाहिए और ग्रेजुएशन मांगा गया है। अब बात करते हैं ड्राइवर पोस्ट के बारे में। जो ड्राइवर की पोस्ट आउट हुई है इसमें लेवल टू के सैलरी मिलेगी, अठारह से पैंतीस साल एज होनी चाहिए, 12th पास मांगा गया है और ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। इसमें डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में मेंशन किया गया है कि भाई आपके पास इसमें एचएमवी यानी कि हैवी मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो इस चीज से कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना, वो डिजायरेबल है। इसी के साथ साथ तीन साल का आपके पास ड्राइविंग का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। अब बात करते हैं आपको apply कैसे करना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक मैं दे दूंगा, डायरेक्टली आपको उसका प्रिंट आउट निकालना है, उसके साथ अपने सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं और वो सब डॉक्यूमेंट्स के लिफाफे में पैक करना है, उस लिफाफे के ऊपर मेंशन करना है application for the post of जिस भी पोस्ट को आप apply कर रहे हैं, और ये सब सेंड करने होंगे डिमांड ड्राफ्ट भी लगाना है दोस्तों, ध्यान से समझना है, इसमें डिमांड ड्राफ्ट भी लगेगा, वो एडवर्टाइजमेंट साफ साफ मेंशन है, आप एक बार एडवर्टाइजमेंट जरूर रीड आउट कर लेना। ये सब सेंड करने होंगे deputy registrar Vallabh Bhai Patel chest institute, university of Delhi, north campus, New Delhi one one triple zero seven. दोस्तों ये चीज अच्छी तरीके से समझ लेना दोस्तों। तो वीडियो कैसे लगी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग माय वीडियोस।